हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma GK with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। mppsc pre crash course में आज हम भारत के प्रमुख urja sansadhan पढ़ने वाले हैं। ये हमारे n series का सत्रहवां भाग है। mppsc pre crash course की मेरी n series चल रही है, इसके सोलह भाग हम कर चुके हैं और ये सत्रहवां भाग है। आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो n series पर जाके आप क्लिक करेंगे ना तो आपको इसके पूरे के सोलह वीडियो आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा ये जो टॉपिक है भारत के प्रमुख urja sansadhan, ये आपका यूनिट सिक्स जो टॉपिक है, यूनिट सिक्स है आपकी, उससे लिया गया है। ऐसे ही छोटे छोटे टॉपिक अगर आप कवर कर लेते हैं तो आप एग्जाम में पूरे के पूरे क्वेश्चन कवर करके आ सकते हैं, क्योंकि आप टॉपिक वाइज पढ़ रहे हैं, आप सिलेबस वाइज पढ़ रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उन्नीस जून का आपका टारगेट है, आपको बहुत अच्छे से तैयारी करनी है। आप अगर अपना बहुत अच्छा पूरा समय देंगे तो आप प्रीलिम्स ज़रूर क्रैक कर पाएंगे। कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा है, आप ये मत सोचिए कि एग्ज़ाम अब डिले हो गया है तो हम लोग पढ़ाई में ढिलाई बरत रहे हैं, तो बिल्कुल मत बरतिए, पढ़ाई को बिल्कुल जी जान से लग जाइए। पहला क्वेश्चन है भारत के प्रमुख urja sansadhan का, एनटीपीसी का पूरा नाम क्या है? एनटीपीसी का पूरा नाम है national thermal power corporation. National thermal power corporation. आपसे पूछें कि एनटीपीसी की स्थापना कब हुई थी, तो एनटीपीसी की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचहत्तर में। एनटीपीसी का पूरा नाम क्या है? National thermal power corporation. NTPC की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पचहत्तर में हुई थी। अगला है एनएचपीसी का पूरा नाम क्या है, तो एनएचपीसी का है national hydro electro power corporation. National hydro electro power corporation. NTPC का क्या है? National thermal power corporation. NHPC का क्या है? National hydro electro power corporation. अगला क्वेश्चन है जो एनएचपीसी है, national hydro electric power corporation, इसकी स्थापना कब हुई थी? जून उन्नीस सौ छिहत्तर में। एनटीपीसी की कब हुई थी? उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर में। और एनएचपीसी की कब हुई? उन्नीस सौ छिहत्तर में। दोनों याद रखिएगा, एनटीपीसी की उन्नीस सौ पचहत्तर में और एनएचपीसी की उन्नीस सौ छिहत्तर में। एईसी का पूरा नाम क्या है? एईसी का पूरा नाम है एटॉमिक एनर्जी कमीशन। एईसी का पूरा नाम क्या है? एटॉमिक एनर्जी कमीशन, मतलब परमाणु ऊर्जा आयोग। एईसी का पूरा नाम क्या है? एटॉमिक एनर्जी कमीशन, मतलब परमाणु ऊर्जा आयोग। एईसी का पूरा नाम क्या है? एटॉमिक एनर्जी कमीशन, मतलब परमाणु ऊर्जा आयोग। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अड़तालीस में। एटॉमिक एनर्जी कमीशन या परमाणु ऊर्जा आयोग कब बना था? परमाणु ऊर्जा आयोग उन्नीस सौ अड़तालीस में बना था। डीएई का पूरा नाम क्या है? Department of atomic energy. DAE का क्या नाम है? डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, परमाणु ऊर्जा विभाग। डीएई जो है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो डीएई जो कि department atom of atomic energy है, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवन में। कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवन में। कौन सा स्रोत गैर परंपरागत स्रोत की श्रेणी में आता है? तो परंपरागत स्रोत तो आपके कोयला हुए, पेट्रोल हुए, गैर परंपरागत स्रोत वो होते हैं जो हमको आग अभी के साथ साथ भविष्य के लिए भी सुरक्षित रहते हैं। तो जैसे कि है बायोगैस। तो कौन सा स्रोत गैर बायोगैस में कौन सा स्रोत गैर परंपरागत स्रोत की श्रेणी में आता है? बायोगैस हुआ, पवन ऊर्जा हुआ, सौर ऊर्जा हुआ। किस प्रकार की ऊर्जा से वायु प्रदूषण सबसे कम होता है? सौर ऊर्जा से वायु प्रदूषण सबसे कम होता है। किससे? सौर ऊर्जा से। फ्रेंड, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे WhatsApp, Telegram, Facebook, Insta, Twitter की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से जुड़ जाइएगा। भारत में सबसे अधिक ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? ताप विद्युत से। भारत को सबसे अधिक ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? ताप विद्युत से होती है। भारत में पहली लहर परियोजना कहाँ स्थापित की गई थी? भारत में पहली लहर परियोजना स्थापित की गई थी विझिंजम में। कहाँ पे? विझिंजम में। ये त्रिवेंद्रम तमिलनाडु के पास है। तो भारत में पहली लहर परियोजना कहाँ स्थापित की गई थी? विझिंजम में। कहाँ पर? त्रिवेंद्रम के पास। फ्रेंड्स, एक और चीज़, मेरी ये रामबाण टेस्ट सीरीज लॉन्च हो चुकी है, आप देख सकते हैं। ये इसमें पचास टेस्ट हैं, पाँच हज़ार वस्तुनिष्ठ हैं, हर यूनिट से पाँच सौ प्रश्न लिए गए हैं। यूनिट वाइज पचास टेस्ट है, इसमें करंट अफेयर्स भी कवर किया गया है। इसकी हार्ड कॉपी भी आप मंगा सकते हैं, उन्नीस सौ निन्यानवे की है। सॉफ्ट कॉपी इसकी नौ सौ निन्यानवे की है, कुरियर अलग है। आप इसको मंगा सकते हो, घर बैठकर आप इसकी तैयारी कर सकते हैं, घर बैठकर आप इसको लगा सकते हैं। पहले आप मेरे नोट्स पढ़िए एम पी पी एस सी की प्री के, फिर आप इनको टेस्ट को लगाइए। हर यूनिट से पूरा ऑब्जेक्टिव लिया गया है, सभी संभावित तथ्यों को कवर किया गया है, तो आप घर बैठ के भी इसको लगा सकते हैं। अगला है काकरापार परमाणु शक्ति केंद्र किस राज्य में है? काकरापार परमाणु शक्ति केंद्र गुजरात में है। काकरापार परमाणु शक्ति केंद्र कहाँ पर है? गुजरात में। भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर कौन सा है और ये कब शुरू हुआ? तो अप्सरा भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर है और यह उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में शुरू हुआ। भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर कौन सा है? अप्सरा। कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ छप्पन में। शून्य ऊर्जा एक्सपेरिमेंटल थर्मल रिएक्टर कौन सा है? जरलीना। शून्य ऊर्जा एक्सपेरिमेंटल थर्मल रिएक्टर कौन सा है? जरलीना शून्य ऊर्जा एक्सपेरिमेंटल थर्मल रिएक्टर है। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला न्यूट्रॉन रिएक्टर कौन सा है? भारत का पहला न्यूट्रॉन रिएक्टर है कामिनी और ये कब बना था? उन्नीस सौ अट्ठासी में। भारत का पहला न्यूट्रॉन रिएक्टर कौन सा है? कामिनी है और ये उन्नीस सौ अट्ठासी में बना था। भारत में परमाणु ऊर्जा का उत्पादन कब प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ उनहत्तर में। परमाणु ऊर्जा का उत्पादन कब से प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ उनहत्तर से। भारत में परमाणु ऊर्जा का शुभारंभ कहाँ से हुआ? तारापुर से। परमाणु ऊर्जा का शुभारंभ कहाँ से हुआ? तारापुर से हुआ। ये तारापुर परमाणु केंद्र कहाँ पर है? तो तारापुर जो परमाणु केंद्र है वो महाराष्ट्र में है। तारापुर परमाणु केंद्र कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। रावत भाटा परमाणु केंद्र कहाँ है? रावत भाटा राजस्थान में। रा से रावत, रा से रावत, रा से राजस्थान, याद रखिएगा। तो तारापुर परमाणु केंद्र है महाराष्ट्र में, रावत भाटा परमाणु केंद्र है राजस्थान में। कैगा परमाणु शक्ति केंद्र किस राज्य में है? कैगा परमाणु शक्ति केंद्र है कर्नाटक में। कहाँ पर है? कर्नाटक में है। भारत में वर्तमान में कितने परमाणु रिएक्टर कार्यरत हैं? भारत में वर्तमान में बीस परमाणु रिएक्टर कार्यरत हैं। कितने हैं? बीस।
भारत के परमाणु रिएक्टरों में कितने मेगावाट विद्युत पैदा होती है? चार हज़ार सात सौ अस्सी मेगावाट। भारत के परमाणु रिएक्टरों में कितने मेगावाट विद्युत पैदा होती है? चार हज़ार सात सौ अस्सी मेगावाट विद्युत पैदा होती है। भारत में उत्पादित परमाणु ऊर्जा देश में कुल उत्पादित विद्युत का कितना प्रतिशत है? तो भारत में जो पर, उत्पादित जो परमाणु ऊर्जा है वो देश में उत्पादित कुल विद्युत का तीन प्रतिशत है। भारत में उत्पादित परमाणु ऊर्जा देश में कुल उत्पादित विद्युत का कितना प्रतिशत है? तीन प्रतिशत है। अगला है, भारत में भूतापीय ऊर्जा का संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? हिमाचल प्रदेश में। भूतापीय ऊर्जा का संयंत्र कहाँ स्थापित हुआ है? हिमाचल प्रदेश में। चूखा जल विद्युत परियोजना किन देशों की है? चूखा जल विद्युत परियोजना भारत और भूटान की है। चूखा जल विद्युत परियोजना किन देशों की है? भारत और भूटान की। भारत की प्रथम जल विद्युत परियोजना कौन सी है और वो किस नदी पर है? भारत की प्रथम जल विद्युत परियोजना शिव समुद्रम परियोजना है और ये कावेरी नदी पर है। कौन सी है? शिव समुद्रम है और ये कावेरी नदी पर। चूखा जल विद्युत परियोजना बांगचू नदी पर है। चूखा जल विद्युत परियोजना कहाँ पर है? बांगचू नदी पर। भारत व एशिया की एकमात्र अधोभौमिक संचय जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? हिमाचल प्रदेश में है अधोभौमिक संचय जल विद्युत परियोजना। भारत में विद्युत आपूर्ति सबसे पहले कहाँ पर हुई थी? दार्जिलिंग में। भारत में विद्युत आपूर्ति सबसे पहले कहाँ हुई? दार्जिलिंग में हुई। पवन ऊर्जा के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? पवन ऊर्जा के उत्पादन में भारत का विश्व में पांचवा स्थान है। पवन ऊर्जा के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? पांचवा। भारत में वाणिज्यिक ऊर्जा की कितने प्रतिशत पूर्ति कोयले से होती है? तो वाणिज्यिक ऊर्जा की सड़सठ प्रतिशत जो पूर्ति होती है वो कोयले से होती है। भारत में वाणिज्यिक ऊर्जा की कितने प्रतिशत पूर्ति कोयले से होती है? सड़सठ प्रतिशत। भारत में ओबरा शहर क्यों प्रसिद्ध है? थर्मल पावर प्लांट के लिए। ओबरा शहर क्यों प्रसिद्ध है? थर्मल पावर प्लांट के लिए ओबरा शहर प्रसिद्ध है। भारत में भूतापीय ऊर्जा संयंत्र कहाँ है? हिमालय प्रदेश के मणिकर्णा में है। कहाँ पे है भूतापीय ऊर्जा संयंत्र? हिमालय प्रदेश के मणिकर्णा में। देश के कुल विद्युत उत्पादन में ताप विद्युत का योगदान कितना है? सत्तर प्रतिशत। देश के कुल विद्युत उत्पादन में ताप विद्युत का कितना योगदान है? सत्तर प्रतिशत। तालचेर और इन्नौर किसके लिए है? तापीय शक्ति संयंत्रों के लिए। तालचेर और इन्नौर किसके लिए हैं? तापीय शक्ति संयंत्रों के लिए है। मुद्रा अल्ट्रा मेगा पावर परियोजना कहाँ है? गुजरात में है। मुद्रा अल्ट्रा मेगा परियोजना कहाँ पर है? गुजरात में है। एनटीपीसी सिंगरौली कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में है एनटीपीसी सिंगरौली। लोकटक शक्ति परियोजना किस राज्य में है? मणिपुर में। लोकटक शक्ति परियोजना कहाँ है? मणिपुर में। टनकपुर परियोजना कहाँ है? उत्तराखंड में। टनकपुर परियोजना कहाँ है? उत्तराखंड में है। उत्तराखंड राज्य पूर्णतः किस प्रकार की ऊर्जा पर निर्भर है? तो उत्तराखंड राज्य जो पूर्णतः है वो जल विद्युत ऊर्जा पर निर्भर है। किस पर है? जल विद्युत ऊर्जा पर। बीएआरसी का पूरा नाम क्या है? बीएआरसी का नाम है Bhabha atomic research centre. BARC का पूरा नाम क्या है? भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है। बार्क का मुख्यालय कहाँ है? ट्रॉम्बे महाराष्ट्र में है।
परमाणु शोध के इंदिरा गांधी केंद्र की स्थापना कब व कहाँ की जा रही है? तो परमाणु शोध के इंदिरा गांधी केंद्र की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में की जा रही। कहाँ पे? कलपक्कम चेन्नई में। कहाँ पर? कलपक्कम चेन्नई में। फ्रेंड्स, ये मेरे MPPSC प्रीलिम्स के नोट्स हैं। ये टोटल बारह बुकलेट हैं जिनसे आप पढ़ रहे हो। इस प्रकार के सभी टॉपिक जो छोटे छोटे टॉपिक है जो सिलेबस में दिए गए हैं इन नोट्स में कवर है। उसके अलावा बहुत सारे नोट जो है हैंड रिटर्न है, बहुत सारी फाइलें जो कठिन टॉपिक है उनको hand written flow chart diagram से कवर किया है ताकि आपको पढ़ने में आसानी रहे, तो आप ये ले सकते हैं। अगला है, भारत विश्व का कौन से नंबर का सबसे बड़ा ऊर्जा उत्पादक देश है और यह कुल ऊर्जा का कितना उत्पादन करता है? तो ग्यारहवां नंबर का सबसे बड़ा ऊर्जा उत्पादक देश है और ये दो दशमलव चार प्रतिशत ऊर्जा का उत्पादन करता है। विश्व के सबसे बड़े ऊर्जा उपभोक्ता देशों में भारत का स्थान कौन सा है? छठवां। विश्व के सबसे बड़े ऊर्जा उपभोक्ता देशों में भारत का स्थान छठवां है। भारत विश्व की कुल ऊर्जा का कितने प्रतिशत उपयोग करता है? तो भारत विश्व की ऊर्जा का तीन दशमलव सात प्रतिशत उपयोग करता है। भारत विश्व की कुल ऊर्जा का कितना उपयोग करता है? तीन दशमलव सात प्रतिशत। भारत में ऊर्जा का विकास दर कितने प्रतिशत प्रतिवर्ष है? तीन दशमलव छः। भारत में ऊर्जा की विकास दर कितनी है? तीन दशमलव छः प्रतिशत। कोयला उत्पादन में भारत का स्थान विश्व में कौन सा है? कोयला उत्पादन में भारत का स्थान विश्व में तीसरा है। पहला अमेरिका का है, दूसरा चीन का है। भारत में कोयले के उत्पादन का कितने प्रतिशत से भी अधिक गैर कोककारी कोयले का उत्पादन होता है? तो नब्बे परसेंट से भी अधिक गैर कोककारी कोयले का उत्पादन होता है। कोयले की सर्वाधिक खपत किसमें होती है? विद्युत उत्पादन में होती है। भारत कोयले का कुछ निर्यात अपने सीमावर्ती देशों को करता है। किनको करता है? तो म्यांमार, श्रीलंका, पाकिस्तान और सिंगापुर को करता है। भारत अच्छे किस्म का कुकिंग कोयला किस देश को आयात करता है? ऑस्ट्रेलिया को। भारत के कुल सिंचित भंडार का कितने प्रतिशत कोयला गोंडवाना काल का है? तो छियानवे प्रतिशत कोयला जो है सिंचित भंडार का वो गोंडवाना काल का है। भारत के कुल उत्पादन का कितने प्रतिशत भाग गोंडवाना काल के कोयले से प्राप्त होता है? अंठानवे प्रतिशत भाग गोंडवाना काल के कोयले से प्राप्त होता है। भारत में मिलने वाला गोंडवाना काल का कोयला किस प्रकार का है? तो भारत में जो गोंडवाना काल का कोयला है वो बिटुमिनस प्रकार का है। कैसा है? बिटुमिनस। कोयला उत्पादन में अग्रणी कौन से राज्य हैं? झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश। ये डाटा जो है बदलता रहता है साल दर साल, कभी छत्तीसगढ़ आगे हो जाता है, कभी झारखंड और कभी उड़ीसा, मतलब तीन राज्यों में कंपटीशन चलता रहता है। असम में वास्तविक तेल उत्पादन कार्य अठारह सौ नब्बे ईस्वी में कहाँ से आरंभ हुआ? डिगबोई से। कहाँ से? डिगबोई से। असम में कौन सी घाटी खनिज तेल के लिए प्रसिद्ध है? सुरमा घाटी। असम में एक सुरमा घाटी है, वो खनिज तेल के लिए प्रसिद्ध है। असम के नाहरकटिया एवं हुगरीजान मोरान क्षेत्र का तेल पाइपलाइन द्वारा कहाँ भेजा जाता है? तो वो भेजा जाता है नूनामाटी एवं बरौनी में। कहाँ? नूनमाटी और बरौनी में भेजा जाता है। भारत में प्राकृतिक गैस के भंडार कहाँ हैं? खंबात की खाड़ी गुजरात में, अंकलेश्वर गुजरात में, बॉम्बे हाई महाराष्ट्र में, मोराहा नाहरकटिया असम में, नाम टिक नियाम नियाओपंग ला, टंगपंग, बारामुरा श्रेणी, कांगड़ा, फिरोजपुर, मिदनापुर, नौसर, मुरादपुर, तंजावुर, चिंगलपेट। अंकलेश्वर किस राज्य का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है? अंकलेश्वर है गुजरात का सबसे महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है। अंकलेश्वर कहाँ का है? गुजरात का सबसे महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है। गुजरात का दूसरा प्रमुख तेल क्षेत्र कौन सा है? तो गुजरात का दूसरा प्रमुख तेल क्षेत्र है खंबात, मतलब खंबात मतलब लुनेज का जो क्षेत्र है वो गुजरात का दूसरा प्रमुख तेल क्षेत्र है। कृष्णा गोदावरी के तटीय क्षेत्रों में प्राकृतिक गैस के विशाल भंडारों की खोज किसके द्वारा की गई? तो कृष्णा गोदावरी के तटीय क्षेत्रों में जो प्राकृतिक गैस के भंडारों की खोज की गई वो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के द्वारा की गई। आंध्र प्रदेश राज्य के किन क्षेत्रों में बड़ी मात्रा में प्राकृतिक गैस का उत्पादन हो रहा है? तो रखा लक्ष्मी और गौरी। कहाँ पर हो रहा है? रखा लक्ष्मी और गौरी में। भारत के कुल ऊर्जा संसाधन में प्राकृतिक गैस का योगदान कितना है? कुल ऊर्जा संसाधन में प्राकृतिक गैस का योगदान है नौ से दस प्रतिशत। वर्तमान में भारत अपनी आवश्यकता का लगभग कितने प्रतिशत पेट्रोल एवं पेट्रोलियम उत्पाद का आयात करता है? सत्तर प्रतिशत। सौर ऊर्जा के दोहन के लिए सरकार ने Jawaharlal Nehru national solar mission की स्थापना शुरुआत कब की? ग्यारह जनवरी 2009 में की। कब की? ग्यारह जनवरी 2009 में। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने आज आपका कवर किया। ऐसे ही हम छोटे छोटे सिलेबस के पूरे टॉपिक कवर कर लेंगे। बस आप लोग प्लीज़ ये मत करिए कि अरे यार पेपर में बहुत समय अभी हम टाइम दे दें। आपको पढ़ना है, पढ़ना है, पढ़ना है और पढ़ना है, क्योंकि अगर आपको अधिकारी बनना है तो देखिए जो जिसको बनना है ना वो चाहे एग्ज़ाम हो या ना हो, चाहे डिले हो, चाहे उसका सिलेक्शन ना हो, पर उसको बनना है तो वो पेशेंस रख के पढ़ाई कर ही रहा है। तो आपको पढ़ाई करना ही है अगर आपको अपनी लाइफ सिक्योर करनी है, अपना जीवन बनाना है। आ, ये सभी के साथ समस्या आ रही है कि उम्र जा रहा है, एम पी पी एस सी कहीं नोटिफिकेशन नहीं निकालता, कहीं निकालता है तो फिर वो बहुत समय कर देता है, लेकिन वो कभी ना कभी आपका एग्ज़ाम लेगा ही, कभी ना कभी रिजल्ट लाएगा ही। पेशेंस अगर आप रखे रहते हैं और अपनी मेहनत करते रहते हैं तो आप एक दिन ना एक दिन सफलता ज़रूर पाते हैं। इसी आशा के साथ फ्रेंड्स आप पढ़ाई करते रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.